मेरे दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे रिजल्ट्स पे बात करने जा रहा हूँ जिन पर एसएससी में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं, सीपीओ की तैयारी कर रहे हैं, सीएचएसएल की तैयारी कर रहे हैं, तो मेरे प्यारे बच्चों ये वीडियो आपके लिए। मेरे प्यारे बच्चों, आपने लगातार ऐसी फोटो देखी होंगी और ऐसे क्वेश्चन देखे होंगे जहां शेडेड पोर्शन का एरिया पूछेगा, चाहे वो इस तरीके से एरिया पूछे, चाहे वो इस तरीके से एरिया पूछे, इन या फिर चाहे तो वो इस तरीके से एरिया पूछे। इन सारे ही एरियाज का एक ही ट्रिक है और एक ही तरीके से सारी फिगर सोल्व होंगी, बस आराम से समझिए। मेरे दोस्त, आपसे हमेशा सवाल पूछा जाता है कि सर अगर ये कोई वर्ग है और इस वर्ग के अंदर हम एक सर्कल बना दें और फिर आपसे कहेगा कि ये जो शेडेड पोर्शन बचा है, इस शेडेड पोर्शन का एरिया बताइए क्या होगा अगर स्क्वायर की साइड ए है। तो मेरे नन्हे मुन्ने प्यारे बच्चों, बहुत ही आसान लगेगा आपको सवाल। आप कहेंगे कि हाँ सर इसमें तो क्या ही दिक्कत है, हमें सबसे पहले इस पूरे वर्ग का क्षेत्रफल निकालना होगा, वो होगा साइड का स्क्वायर माइनस मेरे प्यारे बच्चों हमें करना होगा इस सर्कल का एरिया। सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर. अब हम इस बात को जानते हैं कि सर अगर सर्कल का डायमीटर स्क्वायर की साइड के बराबर है तो सर्कल की जो रेडियस होगी वो ए बाई टू होगी। तो मेरे बच्चे पाई आर स्क्वायर, तो ए बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो ए स्क्वायर बटे चार है। यहां से मेरे प्यारे बच्चों अगर मैं ए स्क्वायर कॉमन ले लूंगा तो जो एरिया आएगा one minus pi by four आएगा। ये होगा मेरे प्यारे बच्चे शेडेड पोर्शन का एरिया। क्या करना है, मैंने पूरे स्क्वायर का एरिया लेना है, उसमें से सर्कल का एरिया मेरे प्यारे बच्चों मैंने घटा दिया, रेडियस चूंकि ए बाई टू हो गई। अब मेरे बच्चों आपसे हो सकता है सवाल इस तरीके से पूछा जाए या आपसे सवाल ऐसे भी पूछ सकता है कि वैल्यू इसकी सोल्व करा ले। तो पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात और मेरे बच्चे नीचे चार। अब दो से काटेंगे दो और दो से काटेंगे ग्यारह, तो ये आएगा सात दूनी चौदह में से एक गया मेरे प्यारे बच्चों, चौदह में से ग्यारह गया तीन, तो तीन बटे चौदह ए स्क्वायर। आप कहेंगे सर ये कौन सी बड़ी चीज है जो आप कह रहे हैं रामबाण है चीज बता दी। मेरे प्यारे बच्चों सुनिए तो सही मेरी बात को, मैं क्या कह रहा हूं। देखो मेरे भाई, अगर ऐसी किसी फिगर का एरिया आपको दे रखा है, लेट से ए, ये हो सकता है स्क्वायर हो, हो सकता है rectangle हो, जी जिसमें सर्कल बन पाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों अगर इस फिगर का एरिया ए है तो अगर आपसे शेडेड पोर्शन का एरिया पूछेगा ना तो इस एरिया का तीन बटे चौदह गुना होगा। बस सिंपल सी बात, इस एरिया का तीन बटे चौदह गुना होगा। अब आप कहें सर ये तो बेसिक चीज होगी, बताना क्या चाह रहा हूं। मैं आपको ये कहना चाह रहा हूं कि मेरे प्यारे बच्चों हो सकता है वो सवाल आपको इस तरीके से दे दे जो मैंने अभी कराया, या हो सकता है कि सर्कल को यहां से दो हिस्सों में काटे और इसको उल्टा कर दे, जैसे यहां उल्टा किया है, तो भी इसका आंसर वही होगा तीन बटे चौदह ए स्क्वायर, तीन बटे चौदह ए स्क्वायर। या हो सकता है कि यहां चार सर्कल बना ले इस तरह से, एक दो तीन और चार, और फिर कहे कि स्क्वायर में जो बाकी बचा हुआ हिस्सा उसका एरिया बताइए, तो भी मेरे प्यारे बच्चों उसका एरिया यही होगा जो यहां था, तीन बटे चौदह ए स्क्वायर, अगर स्क्वायर की साइड ए है तो। ऐसे ही मेरे प्यारे बच्चों अगर एक स्क्वायर बना दिया ए और इसके अंदर चार सर्कल बना दिए और फिर पूछे शेडेड पोर्शन का एरिया बताइए, या इस स्क्वायर के अंदर नौ सर्कल बना दिए फिर शेडेड पोर्शन यानी बचे हुए हिस्से का एरिया पूछे, या इसके अंदर हमने सोलह सर्कल बना दिए और फिर बचे हुए हिस्से का एरिया पूछे, तो इन सभी के एरिया हमेशा ही तीन बटे चौदह और जो इस बेस फिगर का एरिया होगा वो होगा ए। जैसे यहां साइड ए है और स्क्वायर है तो ए स्क्वायर होगा। आप कहें जी बस इतना ही नहीं भाई, और भी बता रहा हूं, ध्यान से समझो मेरी बात। चाहे ये rectangle हो, चाहे ये rectangle हो, और rectangle में हमने दो सर्कल बना दिए तो ये शेडेड पोर्शन पूछेगा, तो आंसर होगा तीन बटे चौदह इंटू एरिया, इस बेस फिगर का एरिया ए। चाहे इस rectangle के अंदर दस सर्कल बना दे तो भी मेरे बच्चे शेडेड पोर्शन का एरिया ये होगा तीन बटे चौदह इंटू इस पूरी फिगर का एरिया। चाहे इसमें तीन सर्कल बनाए, चाहे इसमें तीन सौ सर्कल बनाए, जितने भी सर्कल बनाएगा जो बचा हुआ हिस्सा उसका एरिया हमेशा ही तीन बटे चौदह इंटू उस बेस फिगर का एरिया होगा। अगर स्क्वायर है तो स्क्वायर का एरिया, अब स्क्वायर की साइड ए है तो इसका एरिया ए स्क्वायर हुआ। rectangle का area sir length into breadth है तो फार्मूला तीन बटे चौदह गुना एल इंटू बी हो जाएगा। अब आप कहें जी बस नहीं भाई और भी चीजें क्या कि अगर मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे ये स्क्वायर है और इस स्क्वायर में इसे सेंटर मानते हुए हमने यहाँ एक क्वाड्रेंट खींच दिया, यहाँ हमने एक क्वाड्रेंट खींच दिया, तो इस क्वाड्रेंट से बाहर ये वाला जो हिस्सा बच गया व्हाइट कलर का, इसका एरिया पूछे तो मेरे प्यारे बच्चों इसका एरिया भी three by fourteen A square ही होगा, तीन बटे चौदह ए स्क्वायर होगा। ये इतनी सारी जो फिगर मैंने आपको कराई है ये सारे के सारे आपके पेपर में आए हुए क्वेश्चन है। और एक चीज और भी ध्यान रखना, बहुत बार पेपर में ऐसा हुआ है कि ये आंसर ही नहीं देगा आपको, three by fourteen A square answer ही नहीं मिलेगा। वहां क्या होगा कि वहां इस शेप में आपको आंसर दे रखा होगा मेरे बच्चे, इस शेप में ए स्क्वायर बटे चार इंटू में चार माइनस पाई, ए स्क्वायर बटे चार चार माइनस पाई, इस शेप में आपको आंसर दे रखा होगा। तो मेरे बच्चे इसी सवाल को अगर मुझे पाई की वैल्यू पाई में ही रखनी, सोल्व नहीं करना, तो मैं क्या करता, तो फिर मुझे ये करना होता कि सर चार एलसीएम ले लेता तो यहाँ आ जाता ए स्क्वायर अपॉन फोर और यहाँ बन जाता फोर माइनस पाई। तो अगर पाई की टर्म में आंसर पूछेगा तो ये आंसर होगा, और अगर हमें सोल्व करना है तो three by fourteen A square. अब आते हैं मेरे बच्चे इस पे पूछे गए आज तक के सारे सवालों का सॉल्यूशन एक ही वीडियो में। मेरे बच्चे क्वेश्चन में कह रहा है find the area of shaded region if A B C D square of side fourteen centimetre. कहता है जी ये वर्ग है और वर्ग की भुजा है चौदह सेंटीमीटर। अब सवाल में हमसे कह रहा है कि छायांकित भाग का क्षेत्रफल ज्ञात करिए, तो मेरे बच्चे आंसर होगा three by fourteen A square. A square माने फोर्टीन का स्क्वायर यानी फोर्टीन इंटू फोर्टीन। इससे कटा मेरे बच्चे फोर्टीन को थ्री से मल्टीप्लाई किया फोर्टी टू। आपको बेसिक बात याद रहेगी तो ऐसे कुछ भी करेगा चेंज, सभी का answer three by fourteen A square होगा। हाँ है ना। बहुत बार क्या करेगा शैतानी, इसे ना देके इसका पूछ लेगा, तो आप कहेंगे कि sir three by fourteen A square मतलब अगर पूरी फिगर का बेस एरिया फोर्टीन है तो उसमें से सर्कल से बाहर का जो एरिया वो तीन है। अगर सर्कल का पूछेगा तो चौदह में तीन गया ग्यारह, तो ग्यारह बटे चौदह ए यानी एरिया। आइए जी, ये मेरे प्यारे बच्चों क्वेश्चन है सीडीएस 2023 का। देखिए मेरे बच्चे सवाल में कह रहा है कि what is the area between a square of side ten centimetre. Square की जो साइड है वो दस सेंटीमीटर है and two inverted circular cross section each of radius five centimetre inscribed in the square. तो मेरे बच्चे ये वाला एरिया पूछा साइडेड, तो साइडेड एरिया हो जाएगा three by fourteen into A square. A का मतलब हुआ दस का वर्ग सौ। अब मेरे प्यारे बच्चों तीन से इसे सात, दो से काटोगे तो सात आएगा, दो से काटोगे पचास आएगा, यह आया डेढ़ सौ बटे सात, सात से भाग दोगे सात दूनी चौदह, सात एकम सात, यानी इक्कीस पॉइंट समथिंग होगा और इक्कीस पॉइंट समथिंग एक ही ऑप्शन है, that is option D. CDS 2023 का क्वेश्चन। देखिए मेरे प्यारे बच्चों सेम वही चीज है, इस बार सर्कल आधा ना करके चौथाई हिस्से ले रखे। सवाल में कह रहा है चार गायों को 50 मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार भूखंड के चारों कोनों पर बांधा गया। सवाल में कह रहा है जी गायें हैं, एक यहाँ बांधी, एक यहाँ बांधी, एक यहाँ बांधी और एक यहाँ बांधी। बहुत बढ़िया जी। और उनको चरने के लिए फ्री हैंड दिया गया, तो इतना हिस्सा चर लेंगे, ये इतना हिस्सा चर लेंगे, ये इतना हिस्सा और ये इतना। तो कह रहा है जी जो बचा हुआ हिस्सा है उसको जब ये चरेंगी तो क्या होगा।
और सवाल में कह रहा है पचास मीटर भुजा वाले एक वर्गाकार भूखंड, यानी ये भुजा है पचास मीटर। तो सवाल में पूछ रहा है कि ये वाला एरिया बताइए, तो मेरे बच्चे three by fourteen A square, A square माने पचास गुना पचास। देखिए मेरे बच्चे दो से काटेंगे सात आया, दो से काटा पच्चीस आया, पच्चीस को पाँच से गुना करेंगे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस को तीन से गुना करेंगे तीन सौ पिचहत्तर और एक जीरो और, और डिवाइड करेंगे सात से तो सात पाँच पैंतीस आया मेरे बच्चे दो और सात तीन इक्कीस। अब यहाँ से देखो तिरपन से कुछ है स्टार्ट, तो तिरपन से ही रहा, तो ऑप्शन बी मेरा आंसर है। देखिए जैसे ही मैंने अपॉन में सेवन देखा तो मुझे तुरंत समझ में आना चाहिए, ना मुझे यूनिट डिजिट लगेगी ना मेरा डिजिटल सम लगेगा, कुछ नहीं लगाना इस पर। कारण क्या है कि नॉन टर्मिनेटिंग डेसिमल आंसर आना है और डिजिटल सम तभी लगाते हैं जब कंप्लीट आंसर हो हमारे पास। देखिए मेरे प्यारे बच्चों इसी सवाल को उसी शेप को थोड़ा सा बदल के दिया हुआ है। तो स्क्वायर की साइड आ गई सात और सात चौदह सेंटीमीटर, जो कि उसने दे भी रखी है। आपसे पूछा है कि ये वाला एरिया बताइए जो शेडेड पोर्शन का है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों सेम ही क्वेश्चन है और सवाल ने पूछा है सीडीएस 2021 में ही क्वेश्चन। सवाल में कह रहा four equal disc are placed such that each one touches two others, if the area of empty space enclosed by them is this. कहता है ये जो खाली वाला हिस्सा है ना, ये वाला हिस्सा, इस खाली वाले हिस्से का एरिया दे रखा है एक सौ पचास बटे चार सौ सतासी, आठ सौ सैंतालीस माफ करिए। तो हमसे सवाल में पूछ रहा है तो हमें हर एक डिस्क की रेडियस बतानी क्या होगी। अब मेरे बच्चे हम जानते हैं कि अगर स्क्वायर की साइड में ए मान लूं थोड़ी देर के लिए, स्क्वायर की साइड ए मान लूं तो एरिया होगा कितना, three by fourteen A square. आपने कहा जी बिल्कुल। तो देखिए मेरे बच्चे अब अगर हम तीन से इसे कैंसिल करेंगे तो आएगा पचास, और मेरे बच्चे सात दूनी चौदह, सात से काटेंगे सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात एकम एक सौ इक्कीस, पचास दूनी सौ। तो आप जानते हैं ए स्क्वायर की वैल्यू आई सौ बटे एक सौ इक्कीस, सौ बटे एक सौ इक्कीस का मतलब ए की वैल्यू आएगी दस बटे ग्यारह, और दस बटे ग्यारह का मतलब हुआ स्क्वायर की साइड। तो रेडियस क्या हो जाएगी इसकी आधी, तो जब इसे आधा करेंगे तो दो से भाग देंगे तो आंसर आएगा मेरे बच्चे पांच बटे ग्यारह। तो रेडियस होगी पांच बटे ग्यारह सेंटीमीटर। ये भी मेरे प्यारे बच्चों पेपर में आया हुआ सवाल है और सेम ही क्वेश्चन है। देखिए मेरे बच्चे सेम ही क्वेश्चन है, सवाल में कह रहा है कि भैया ये स्क्वायर है और स्क्वायर की साइड है फोर्टीन सेंटीमीटर। कहता है चार सर्कल बनाए जाते हैं, इस वाले हिस्से का एरिया निकालें। तो आप कहेंगे sir three by fourteen A square यानी फोर्टीन का स्क्वायर। अगली चीज उसने ये भी पूछी हमसे कि सर आप हमें इस आर्क की लेंथ भी बताइए क्या होगी इसकी। तो मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से देखोगे तो ये चार क्वाड्रेंट की आर्क है। कौन सी? ये एक क्वाड्रेंट की आर्क, ये दूसरा, ये तीसरा, ये चार, चौथा। अगर इन चारों आर्क को जोड़ लें मेरे बच्चे तो बेसिकली एक सर्कल की आर्क बन जाएगी पूरी, यानी ये टुकड़ा, ये टुकड़ा और ये टुकड़ा अगर चारों जोड़ के सीधे करके मिला दें तो एक सर्कल की आर्क बन जाएगी। और सर्कल की सर्कमफ्रेंस होती है मेरे बच्चे टू पाई आर. और आप जानते हैं कि अगर डायमीटर फोर्टीन बना सर्कल का तो रेडियस कितनी होगी सात। आपने कहा जी ओके रिपोर्ट है। तो टू पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, रेडियस हो गई सात, सात से सात काट दिया मेरे बच्चे, चौवालीस मेरा आंसर होगा। तो पेरीमीटर होगा मेरे प्यारे बच्चों चवालीस और एरिया आ जाएगा बयालीस। देखिए मेरे बच्चे सवाल में कह रहा है निम्नलिखित आकृति एबीसीडी सात सेंटीमीटर भुजा वाला वर्ग है। तो आपको क्या करना है, छायांकित क्षेत्र और अछायांकित क्षेत्रफल मतलब इनका एरिया निकालना है। तो शेडेड पोर्शन का एरिया क्या होगा sir, three by fourteen A square.
ए यानी सेवन का स्क्वायर। और मेरे बच्चे अनसाइडेड का इस वाले पोर्शन का एरिया क्या होगा सर? चौदह में से तीन घटाएँगे क्या बचा? ग्यारह बटे फोर्टीन सेवन स्क्वायर। आपने कहा जी ठीक है। अब मेरे बच्चे हमें ऑप्शन से बताना है कौन सा आंसर ठीक है कौन सा आंसर गलत। देखिए अगर आपको एक्चुअल निकालना है तो कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और फिर आपका एक्चुअल आएगा। जैसे मुझे निकालना हो तो सात का उनचास, तो सात से गया तो सात इक्कीस बटे दो आएगा दस पॉइंट पाँच, तो ये वाला एरिया आया दस पॉइंट पाँच। अब दस पॉइंट पाँच एक ही ऑप्शन दे रहा है मेरा आंसर। दूसरा तरीका है कि हम कंपेरिजन के थ्रू जल्दी ऑप्शन टैकल करें कि देखिए सर सेवन के स्क्वायर से सेवन का स्क्वायर गया, फोर्टीन से फोर्टीन गया, तो रेशियो निकालेंगे तो थ्री टू इलेवन आएगा। इसका मतलब ये बना मेरे प्यारे बच्चों कि अगर ये वाला एरिया तीन होगा ना तो ये वाला एरिया ग्यारह होगा, मतलब इसके लगभग चार गुने से थोड़ा कम, तीन चौक बारह से थोड़ा कम। अब आप ये देखो कि तेरह का चार गुना बावन ये तो बहुत कम है, ये बारह का चार गुना अड़तालीस से बहुत कम है, ये ग्यारह का चार गुना ग्यारह चौक चौवालीस से बहुत कम है। यही एक डाटा सेट उठ रहा है दस का चार गुना चालीस, चालीस से थोड़ा कम। तो मेरे बच्चे ऑप्शन से जाएँगे तो ऑप्शन ए मेरा करेक्ट आंसर। देखिए मेरे बच्चे पेपर में पूछा हुआ है कि एक वर्ग है और इसकी साइड की लेंथ है इक्कीस सेंटीमीटर, तो कह रहा है जो नॉन साइडेड पोर्शन है यानी ये वाला, इस पोर्शन का एरिया निकाल के बताइए। तो मेरे बच्चे हो जाएगा three by fourteen A square, A यानी इक्कीस का वर्ग। अब सात दूनी चौदह, सात या इक्कीस, तीन तिया नौ, नौ को इक्कीस से मल्टीप्लाई करेंगे मेरे बच्चे one eighty nine by two, solve करेंगे दो नीम अठारह, दो चौक आठ, यानी नाइनटी फोर पॉइंट समथिंग, और ये है केवल ऑप्शन डी। देखिए मेरे प्यारे बच्चों ये सवाल मैंने इसलिए लिया है कि सीडीएस 2022 सेकंड का क्वेश्चन है, लेकिन इसका जो आंसर है वो पाई की टर्म में रखा है। और मैंने बताया था कि अगर स्क्वायर की साइड ए है, लेकिन यहाँ तो टू ए दे रखी है, तो अगर स्क्वायर की साइड में कैपिटल ए मान लूँगा मेरे प्यारे बच्चों, तो जो साइडेड पोर्शन का एरिया होगा वो A square by four into four minus pi होगा। आपने कहा सर बिल्कुल ठीक है, लेकिन इस बार एक्चुअल में ए की वैल्यू है कितनी, टू ए। आपने कहा जी ठीक है, तो ए की जगह टू ए रखेंगे तो टू ए का स्क्वायर करेंगे मेरे प्यारे बच्चों कितना आ जाएगा, तो फोर ए स्क्वायर आ जाएगा, और फोर से फोर कैंसिल, तो आंसर आएगा A square into four minus pi, that is option A. तो इसका आंसर तीन बटे चौदह वाले में भी दे सकता है और पाई वाले टर्म में भी दे सकता है, दोनों रिजल्ट आपको पता होने चाहिए। देखिए मेरे बच्चे सवाल में कह रहा है कि एक स्क्वायर कार्डबोर्ड शीट है जिसका एरिया है सात सौ चौरासी, तो मेरे बच्चे अगर इसकी साइड की लेंथ ए है तो एरिया होगा ए स्क्वायर बराबर सात सौ चौरासी। और आप ये बात जानते हैं कि सात सौ चौरासी किसका वर्ग होता है, तो आप कहेंगे सर अट्ठाईस का, मतलब वर्ग की भुजा आ गई अट्ठाईस। अब मेरे प्यारे बच्चों एक बात बताइए, अगर वर्ग की भुजा आ गई तो आपसे सवाल में कह रहा है कि हमने यहाँ तीन सर्कुलर कट, चार सर्कुलर कट किए हैं, तो जो ये हिस्सा बच गया बाकी जिसमें सर्कल नहीं है, तो इस हिस्से का अगर एरिया निकालना हो तो कैसे फाइंड आउट करें। तो मेरे प्यारे बच्चों इसका एरिया होगा तीन बटे चौदह ए स्क्वायर, ए स्क्वायर मतलब अट्ठाईस गुना अट्ठाईस। अब आप कहेंगे देखिए सर कितना आसान है, चौदह दूनी अट्ठाईस, तीन दूनी छह, छह आठ अड़तालीस, छह दूनी बारह और चार सोलह, एक सौ अड़सठ। ऑप्शन सी मेरा करेक्ट आंसर। और ये जरूरी नहीं है कि केवल स्क्वायर में होगा, ये हर जगह अप्लाई होगा। ये सवाल भी सेम उसी तर्ज पे आपको करना है। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे देखिए rectangle आ गया। अब आप कहेंगे rectangle में कैसे, सेम वही काम करना है। आप अगर ध्यान से देखेंगे तो इस सवाल ने थोड़ा खेल कर दिया आपके साथ, क्या कि यहाँ पे मेरे प्यारे बच्चों तीन सर्कल हैं, एक दो तीन, और तीन सर्कल हटाने के बाद जो बाकी हिस्सा बचता है वो कौन कौन सा बचा मेरे बच्चे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ। लेकिन उसने इस आठों पोर्शन का एरिया नहीं पूछा, उस आठ में से उसने पूछा केवल किसका, इन चार का, ये जो व्हाइट कलर वाले हैं इन चार का एरिया उसने पूछा। तो इन चार का अगर वो एरिया आपसे पूछ रहा है ना मेरे बेटा, तो आपको यह समझना है कि इन, ये पिंक कलर वाला और व्हाइट कलर वाला, इन सबका कुल मिला के एरिया कितना है सर, तो इन सबका एरिया होगा sir three by fourteen इंटू में एरिया ऑफ बेस फिगर, और बेस फिगर क्या है मेरे बच्चे? rectangle. तो rectangle के एरिया बना बयालीस गुना चौदह। आपने कहा जी ओके रिपोर्ट है। अब, अब मेरे बच्चे टोटल जो साइडेड पोर्शन थे वो थे आठ, और आठ में से मुझे कितने चाहिए? एक दो तीन चार, यानी टोटल जो साइडेड पोर्शन है उसमें अगर टोटल साइडेड पोर्शन में आठ हिस्से थे, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, आठ हिस्से हैं, तो उसमें से मुझे चार का एरिया चाहिए, मतलब आधा एरिया चाहिए, तो इसका आधा करेंगे। अब मेरे बच्चे देखो चौदह से काटेंगे तीन आएगा, दो से काटेंगे सात आएगा, तो सात या इक्कीस, इक्कीस तीन तिरसठ, तो मेरे प्यारे बच्चों मेरा आंसर होगा सिक्सटी थ्री। देखिए अगर आपको ये चीजें समझने में दिक्कत हो रही है तो मुझे लगता है कि आपको चीजों को सीक्वेंस में और सिस्टमेटिक पढ़ना होगा। मेरे प्यारे बच्चों मैं आपको इस सिचुएशन में जहां आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं और चीजों को उतना अच्छे से नहीं समझ रहे हैं, मैं आपको एक छोटी सी सलाह दूंगा, छोटी सी रिकमेंडेशन दूंगा, और ये रिकमेंडेशन मैं अपने लिए अपनी ही चीज का दे रहा हूं। मेरे प्यारे बच्चों देखिए, आपको एक बार तैयारी करनी है, लेकिन सिस्टमेटिक तैयारी करनी है, कंप्लीट तैयारी करनी है। जब तक आप कंप्लीट तैयारी नहीं करेंगे, बीच बीच से कुछ पढ़ेंगे, तो वो चीजें कभी भी आपको वो रिजल्ट देंगे ही नहीं जो आप चाहते हैं। आपने देखा होगा आपके आस पड़ोस में हजारों ऐसे बच्चे हैं जो पिछले चार चार पांच पांच साल में, जहां पीजी लाइब्रेरी में आप जाते होंगे तो चार चार पांच पांच साल से तैयारी कर रहे हैं, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है। कारण एक, उन बच्चों ने सिस्टमेटिक तैयारी की नहीं, कुछ कंटेंट यूट्यूब से उठा लिया, कुछ कहीं से, कुछ कहीं से। नहीं मेरे बच्चों, आपके जीवन में पैसा जरूरी नहीं है, उसकी भी एक इंपॉर्टेंस है, लेकिन बहुत जरूरी है आपका समय। अगर आप ये समय खो देंगे ना तो आपको बाद में पछताना होगा। एग्जाम्पल के तौर पे अगर आप मेरे प्यारे बच्चों आज के समय में जीएसटी इंस्पेक्टर लगते हैं, और जीएसटी इंस्पेक्टर की मुझे लगता है सत्तर हजार रुपए सैलरी इन हैंड आती है पहले ही दिन, जिस दिन आप नौकरी जाते हैं उस दिन सत्तर हजार रुपए पर मंथ आपकी सैलरी होती है। मेरे प्यारे बच्चों अगर आप छह महीने तैयारी करें और ऐसी जगह पढ़ें जहां बिल्कुल बेसिक से सिस्टमेटिक पढ़ाया जाता है, तो छह महीने के बाद आप सत्तर हजार रुपए पर मंथ लेने के काबिल हो जाएंगे। वही अगर आप इधर उधर टूट फूट से कोई ऐसे टीचर से पढ़ रहे हैं जो बहुत हवा में चीजें ले जा रहा है, या ऐसे टीचर से पढ़ रहे हैं जिसका लेवल ही इंस्पेक्टर निकालने का नहीं है, तो मेरे प्यारे बच्चों आपको छह साल भी लग सकते हैं। और छह साल अगर आपको लगेंगे तो आपका लॉस कितना हो रहा है? आप कहेंगे सर सत्तर हजार रुपए पर मंथ, तो एक महीने एक साल का कितना हुआ सर? एक साल में बारह महीने में सर आठ लाख चालीस हजार रुपए लॉस हो गया सर एक साल का। और सर ये तो एक साल नहीं ना, हमें तो पांच साल बिताने पड़ेंगे, छह साल बिताने पड़ेंगे, ये तो सर पचासों लाख रुपए का नुकसान हो गया आपका। मेरे बच्चे सच बात है, और अगर आप सच मायने में समझना चाहते हैं तो आपका करोड़ों का नुकसान हो जाता है। आप कहें कैसे? क्योंकि मेरे बच्चे ये समय आप वापसी नहीं ला पाएंगे। आप छह महीने में बढ़िया से तैयारी कर कर कंधों पे स्टार लगा सकते हैं, अफसर की नौकरी ले सकते हैं, या छह साल तक डिप्रेशन का जीवन जीते हुए अनसुलझे तरीके से जीवन जी के आप अपना समय खराब कर सकते हैं। उस समय में आप कितने आउटपुट निकाल सकते थे, कितने अच्छे अच्छे काम कर सकते थे। तो मैं आपको यहाँ रिकमेंड करूंगा कि आपका बेसिक बहुत अच्छा हो या बेकार हो या बहुत कमजोर हो या बहुत तुर्रम हो, आपको मेरे प्यारे बच्चों दो ही तरीके से पढ़ना चाहिए। या तो आप कंप्लीट वीओडी बैच परचेज कर लीजिए, आप Careerwill App डाउनलोड करेंगे मेरे बच्चे, और Careerwill App पर आप जाएंगे तो वहां पर आपको मेरा कंप्लीट बैच का VOD, VOD Rakesh Yadav sir का आप सर्च करेंगे तो उसमें मिलेगा।
Careerwill App पर बहुत सारे टीचर हैं, लेकिन आपको वीओडी बेसिक से लेके और बिल्कुल टॉप लेवल तक पढ़ना है। आपने देखा कि लाखों सिलेक्शन मेरे हो रहे हैं और आज तक मैं कोई एक दिन में टीचर नहीं बना, मुझे पढ़ाते हुए बहुत साल बीत गए हैं। और मेरे प्यारे बच्चों, इस अनुभव और इस मेहनत के जोड़ पर ही हर साल पूरे भारत में सबसे ज्यादा सिलेक्शन मैं एसएससी की फील्ड में आपको देता हूं। और मेरे प्यारे बच्चों, कंप्लीट वीओडी बैच आप यहां से परचेज कर सकते हैं, इसकी फीस मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए। और इस कंप्लीट वीओडी बैच में ना केवल आपको सारी वीडियो एक साथ मिलेंगी, बल्कि दो साल के लिए मिलेंगी। दो साल तक आप इन वीडियो को अपने भाई को, छोटे को, क्योंकि आपका सिलेक्शन तो छह ही महीने में होलेगा अगर आप तरीके से पढ़ेंगे, किसी को भी दे सकते हैं, अनगिनत टाइम आप इन्फिनाइट टाइम देख सकते हैं वीडियो, कोई दो राय नहीं है। दूसरा, हैंड रिटन क्लास नोट्स आपको हर वीडियो के साथ अवेलेबल होंगे। आपको कैसे पढ़ना चाहिए वो सीक्वेंस भी हम आपको फॉलो करके देते हैं कि आपको इस सीक्वेंस में चीजें पढ़नी चाहिए। मेरे प्यारे बच्चों, क्लास नोट्स के साथ साथ आपको जितने भी क्वेश्चंस हैं, जो भी हम यहाँ पे क्वेश्चंस आपको कराने लग रहे हैं, उसको प्रिंटेड फॉर्मेट में उसकी PDF भी प्रोवाइड कराते हैं, प्रिंटेड टाइप PDF भी प्रोवाइड कराते हैं। जो काम बोर्ड पे करा रहे हैं वो बोर्ड की पीएनजी भी आपको मिलती है। मेरे प्यारे बच्चों, साथ में आपको एक लाइव प्रैक्टिस बैच भी मिलता है, जहां रोज का जो पढ़ा पढ़ा है आपने सुबह, शाम को पांच से छह उसकी प्रैक्टिस होगी। और यहां हम बिल्कुल हर बच्चे में वही फील ला देते हैं जो वो ऑफलाइन पढ़ के लाना चाहता था। और इसी तरह से मेरे प्यारे बच्चों, मेरा एक लाइव बैच भी आता है जिसकी फीस है तेरह सौ निन्यानवे रुपए। आप कहेंगे सर लाइव बैच की फीस ज़्यादा, ऑफ वीओडी बैच की कम, इसलिए मेरे प्यारे बच्चों क्योंकि लाइव बैच बहुत मेहनत मांगता है, क्योंकि हमें डेली लाइव पढ़ाना होता है। दूसरा, हम हर एक बच्चे की ग्रोथ का ध्यान रखना पड़ता है कि कितने बच्चे रोज लाइव आ रहे हैं, नहीं आ रहे, या लाइव को रिकॉर्डेड देख रहे हैं, नहीं देख रहे हैं, और कितने बच्चे उससे सेटिस्फाइड हैं। फिर उनका रेमेडियल कंटेंट हमको प्रोवाइड करना पड़ता है, इनकी डाउट क्लास डेली रखनी पड़ती है, तब जाके सारी व्यवस्थाएं होती हैं। तब आप देख रहे हैं कि धड़ल्ले से लगातार आपको सिलेक्शन मिलने लग रहे हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, हर चीज मेहनत मांगती है। जो practice class, doubt class, class notes, printed PDF, ये सब कुछ आपको लाइव बैचेज में भी मिलेगा। लेकिन लाइव बैच में आपको डेली का टारगेट होता है कि आज सर ने लाइव आना है और ये पढ़ाना, इतना हिस्सा पढ़ना है तो उतना पढ़ना चीज हमें खत्म भी करनी है। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि इन दोनों बैचेज में से आप कोई एक बैच परचेज कर कर अपनी तैयारी को बहुत सिस्टमेटिक ले जा सकते हैं और अपने आप को इधर उधर कंफ्यूज होने से भी बचा सकते हैं। अब आते हैं मेरे बच्चे वापसी टॉपिक पर। देखिए मेरे बच्चे, यही सेम सवाल एसएससी ने पूछा। इस बार देखोगे कितने सर्कल दे दिए सर इन्होंने, तो सर पता नहीं कितने सर्कल है, गिनने पड़ेंगे, सोल्व ही नहीं हो पाएगा। फिर अब साथ में उसने कहा floor of a room is a dimension five metre into four metre. कहता है कमरा जो है उसकी डायमेंशन पांच मीटर गुना चार मीटर, यानी पांच मीटर लंबा होगा, चार मीटर चौड़ा होगा। अब with circular plate of diameter this find the area of the floor that remain uncovered. कहता है कि ये तो सर्कल हो गया, लेकिन जो बाकी हिस्सा अनकवर्ड है उसका एरिया बताइए क्या होगा, यानी ये वाला हिस्सा जो हम निकालते हैं, यानी सर्कल को हटा के बाकी जो एरिया है वो। तो मेरे प्यारे बच्चों उसका सीधा एक formula three by fourteen into base area. Base क्या है मेरे बच्चे, rectangle, rectangle के एरिया पांच गुना चार। सोल्व करेंगे मेरे बच्चे, दो दूनी चार, दो सात चौदह, तो पांच दूनी दस, दस तीस, तीस, तीस बटे सात, भाग देंगे मेरे बच्चे सात चौक अट्ठाईस, यानी चार पॉइंट समथिंग, केवल एक ही ऑप्शन है, दैट इज ऑप्शन बी. तो ऑप्शन बी मेरे बच्चे मेरा करेक्ट आंसर।